केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने सुझाव दिया था कि केंद्र सरकार को वैक्सीन उत्पादन बढ़ाने के लिए हर राज्य में प्रायोगिक स्कूलों को मंजूरी देनी चाहिए। गडकरी ने कल वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए देश भर के विश्वविद्यालयों के कुलपतियों के साथ बातचीत करते हुए यह टिप्पणी की। खास बात यह है कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में रसायन एवं उर्वरक मंत्री मनसुख मांडविया भी मौजूद रहे। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में हिस्सा लेने से पहले केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी रसायन और पर्यावरण मंत्री थे।
मनसुख मांडविया ने वैक्सीन उत्पादन को लेकर अपनी स्थिति स्पष्ट की थी, इसलिए आज नितिन गडकरी ने एक ट्वीट कर अपने बयान पर सफाई दी। उन्होंने कहा कि उन्हें नहीं पता था कि मनसुख मांडविया ने इस मुद्दे पर अपने विचार व्यक्त किए हैं। स्वदेशी जागरण मंच द्वारा आयोजित टीकाकरण और चिकित्सा पर एक वीडियो कॉन्फ्रेंस में केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी और रसायन और उर्वरक मंत्री मनसुख मांडविया ने कई भारतीय विश्वविद्यालयों के कुलपतियों के सामने अपने विचार व्यक्त किए। कार्यक्रम में सबसे पहले बोलते हुए रसायन और उर्वरक मंत्री मनसुख मांडविया ने टीकाकरण के संदर्भ में किए जा रहे उपायों की जानकारी दी। मनसुख मांडविया ने टीकाकरण में तेजी लाने के लिए कुछ सुझाव दिए हैं, जिस पर मनसुख मांडविया पहले ही अपने विचार व्यक्त कर चुके थे। इसे समझाते हुए केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने आज ट्वीट किया कि भारत सरकार वैक्सीन उत्पादन बढ़ाने के लिए 12 कंपनियों के साथ काम करी है। साथ ही इस पर केंद्र सरकार को बधाई भी दी है। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।